यहाँ इस वीडियो में बात किया जाएगा, मेरी सब्सक्राइबर के ऐसे क्वेश्चन आते इस तरीके से कि जब आपकी डिलीवरी एक से दो दिन रहे, यानी कि 48 घंटा आप नॉर्मल डिलीवरी से जब आप दूर रहती हैं, तब आपका शरीर कैसे संकेत दिखाता है, किन संकेत के बिहाफ पे आप ये जान सकती हैं कि आपकी डिलीवरी आज या कल में हो सकती है और बहुत नज़दीक समय आ चुका है। उन सारे संकेत को बताइए। गाइस, इस वीडियो के अंदर जो भी संकेत बताए जाएंगे वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ होगा, मेरी सब्सक्राइबर ने किन चीज़ों को एक्सपीरियंस किया। सबसे ज़्यादा जो कॉमन संकेत है जो सभी महिलाओं में अपीयर होता ही है, क्योंकि सबकी डिलीवरी होती है सेम प्रोसेस से, तो जो लक्षण जो कह सकते हैं ओवरऑल मैं यहाँ पे दर्द के ऊपर हाईलाइट करूँगी इस वीडियो में, क्योंकि मेरी कुछ सब्सक्राइबर के ऐसे कमेंट्स आते हैं कि आप लक्षण में मोस्टली दर्द वाले लक्षण बताइए। क्यों? क्योंकि जो दर्द वाले लक्षण होते हैं हम आसानी से नोटिस कर लेते हैं। तो चलिए आप सभी के डिमांड पे इस वीडियो में भी दर्द वाले लक्षण मैं बताऊंगी कि आप आसानी से जान लेंगे कि आपकी डिलीवरी एक से दो दिन बस दूर है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। गाइज़, ये जो डिलीवरी की प्रक्रिया होती है ये सबसे अच्छी तभी मानी जाती है जब आपका जो समय है वो 36 वीक पूरा हो चुका होता है, यानी कि 9 मंथ जिस दिन से आपका, मान लीजिए आज से आपका 9 मंथ स्टार्ट है तो आज के बाद कभी भी आपकी डिलीवरी हो सकती है, क्योंकि 36 वीक के बाद कभी भी बच्चा हो जाए सब कुछ सेफ माना जाता है और हेल्दी प्रेगनेंसी माना जाता है। और इस दौरान बच्चा भी 3 केजी का ही हो जाता है 36 वीक के बाद। मेरी डिलीवरी जो है वो 39 वीक प्लस सेकंड डे में हुई, यानी कि 40 वीक पे हुई, और उस उस समय में भी हुई बच्चा 3 केजी का ही था। और जब मैंने 36 वीक पे अल्ट्रासाउंड करवाया था तब भी बच्चा 3 केजी का था। तो इस तरह की चीज़ें होते रहती है, ऐसा नहीं है कि आपका लेट से बच्चा होता है यानी 36 वीक पे होता है तो 3 केजी से कम जाएगा, 38, 39, 40 वीक पे होगा तो ज़्यादा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। बच्चे का एक स्टैंडर्ड 3 केजी वेट माना जाता है तो वो लगभग वो सब में 3 केजी होता ही है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि लक्षण के ऊपर बात करते हैं। देखिए, सबसे ज़्यादा जो लक्षण होते हैं वो दो जगह पाए जाते हैं, वो आपके नाभि के निचले हिस्से में होते हैं लक्षण, और दूसरा जो होता है वो कमर के हिस्से में होता है। इन दोनों में से कहीं किसी भी जगह अगर दर्द होता है तो आपको उस चीज़ को नोटिस करना है। वैसे तो आमतौर पे बात करें तो पूरी प्रेगनेंसी हम लोगों का क्या है कि कमर दर्द से परेशान, पेट दर्द से परेशान, लेकिन जो नॉर्मल डिलीवरी का जो दर्द आता है, जो लेबर पेन का दर्द आता है, वो बहुत ज़्यादा कह सकते हैं भयंकर वाले दर्द होते हैं। ऐसे दर्द, ऐसा करंट जैसा लगना, मैं इस वीडियो के थ्रू आपको डरा नहीं रही हूँ। मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर जो फर्स्ट टाइम मॉम बनने वाली हैं उनको ये चीज़ें बता रही हूँ कि लेबर पेन होता कैसे है। लेबर पेन अचानक से आपको कमर के हिस्से में बीचों बीच में एक करंट जैसा दर्द होगा, बहुत तेज़ दर्द हो सकता है 4 से 5 सेकंड के लिए, फिर वो दर्द ख़त्म हो जाएगा।
फिर दो घंटे बाद वही अचानक से एक तेज़ दर्द होगा, पाँच सात सेकंड के लिए, फिर से वो ख़त्म। यानी कि एक ऐसा दर्द जो रुक रुक कर आता है, हर दो घंटे पे, एक घंटे पे, डेढ़ घंटे पे, फिर चालीस मिनट पे, फिर बीस मिनट पे, इस तरह का जो दर्द रुक रुक के कंटिन्यू आता है वो होता है लेबर पेन का दर्द। लेबर पेन मोस्टली महिलाओं को कमर वाले दर्द से होता है। मुझे भी कमर दर्द से हुआ था, लेकिन मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर ने कंफर्म किया कि किसी किसी कह सकते हैं कि 40 परसेंट महिलाओं को नाभि के निचले वाले हिस्से में करंट जैसा दर्द होता है तो लेबर पेन आता है, और 60 परसेंट महिलाओं को कमर वाले हिस्से में करंट वाला दर्द होता है तो वो लेबर पेन होता है। अब इस दौरान क्या होगा, एक से दो दिन पहले आपको एक डिस एक एक लक्षण तो आप जान चुके हैं दर्द वाला, दूसरा लक्षण एक डिस्चार्ज होगा। वो डिस्चार्ज जैसे कि आप इस तस्वीर के थ्रू समझ सकते हैं, इसे हम बोलते हैं म्यूकस प्लग बोलते हैं, इसे ब्लडी शो बोलते हैं, इसे डिस्चार्ज बोला जाता है, इस तरह की चीज़ें इसे बोली जाती है, ब्लीडिंग बोली जाती है। ये तभी होता है जब आपकी डिलीवरी आज के आज होनी है या कल होनी है, तो इस केस में ये डिस्चार्ज होता है। अब ये डिस्चार्ज सभी को नहीं होता है, किसी को होता है, किसी को नहीं होता है। कहने का मतलब 80 परसेंट महिलाओं को होता है, 20 परसेंट को, जैसे मैं मेरी बात बताऊं तो मुझे भी नहीं हुआ, या फिर ये कह सकते हैं कि मैंने देखा नहीं। एक देखना भी बहुत बड़ी बात होती है, खुद के शरीर को बहुत ज़्यादा नोटिस करना भी बड़ी बात होती है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि इस तरह का डिस्चार्ज होगा, तो 36 वीक के बाद जब भी आप यूरिन पास करने जाएंगे आप हमेशा चेक करेंगी वो डिस्चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे मैं मेरी बात बताऊँ तो मुझे पता ही नहीं था कि ये डिस्चार्ज भी होता है, तो ना मैंने इसके लिए वेट किया, ना मैंने इसको चेक किया, ना ही मैंने समझा। लेकिन अपनी डिलीवरी होने के बाद सारी चीज़ें समझ आ जाती है। तो इस केस में इस डिस्चार्ज को नोटिस कीजिए, अगर ये आ गया ना नॉर्मल डिलीवरी पक्की हो जाती है, एक से दो दिन के अंदर हो जाती है। आई थिंक आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, तब तक के लिए bye bye and take care.